हेलो दोस्तों, welcome devbhoomi education point में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता था, हम उत्तराखंड हैंड रिटन नोट्स आपके लिए लेकर आ रहे हैं। इसमें हमने एट आठ क्लासें कर चुके हैं, आज नौवीं क्लास है। इसमें बीच में कुछ ब्रेक लग गया था क्योंकि तबीयत खराब होने की वजह से आजकल वायरल चल रहा है, तो इसका चपेट में हम भी आए और अभी भी जो है क्लास पूरी लंबी होती है, तो इस दौरान बीच बीच में खांसी वगैरह उठ जाती है, इसलिए क्लास नहीं ले पाए दोस्तों। तो BAAJ BAHADUR CHAND से ज्ञानचंद द्वितीय तक हमने लास्ट वीडियो में अपलोड किया, डिस्कस किया था। आज की वीडियो में जगत चंद से स्टार्ट करेंगे और चंद वंश का राज्य जो लास्ट होता है जहाँ पर, पर वहाँ तक हम इसको कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहना दोस्तों, अपनी क्रिया प्रतिक्रिया जरूर देना आपने। देखिए यहाँ पर स्टार्ट करेंगे जगत चंद से। जगत चंद का कार्यकाल होता है दो हज़ार सत्रह सौ आठ में शुरू होता है, लगभग बारह वर्षों के शासन करने के बाद सत्रह सौ बीस तक इसका कार्यकाल रहता है। दोस्तों जगत चंद का जो कार्यकाल था, चंद वंश के इतिहास का सर्वाधिक उत्कृष्ट कार्यकाल इसके कार्यकाल को माना जाता है। यह जो है एक ऊंचे दर्जे का मिलनसार व्यक्ति था। मिलनसार होने की वजह से जो है प्रजा की अपार श्रद्धा जो है जगत चंद के ऊपर थी। इसके कार्यकाल में, इसके शासन के समय जो है राज्य धन धान्य से परिपूर्ण था। और एक क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण यहाँ से आता है, कुमाऊं का स्वर्णकाल किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो भाई वो जगत चंद के शासनकाल को ही कहा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसका एक बरम मुआनी ताम्रपत्र मिला है जिसमें ऐसा उल्लेख मिलता है कि ज्ञानचंद के समय जब बधाणगढ़ युद्ध हुआ था तो बधाणगढ़ विजय में जो है वीरेश्वर जोशी ने जासूसी की थी। तो उस विजय में जासूसी करके इसने सहायता की थी। इस के उपलक्ष्य में वीरेश्वर जोशी को ज्ञानचंद ने क्या किया था, रौत में भूमि दी थी। रौत में भूमि जो दी थी उसके ताम्रपत्र अग्निकुंड में जल गए। इसीलिए इसने अपने पिता की मृत्यु के बाद, यानी कि ज्ञानचंद की मृत्यु के बाद जगतचंद ने क्या किया, दूसरा ताम्रपत्र वीरेश्वर जोशी के पुत्रों को दिया। ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है। जगतचंद के राज्याभिषेक के प्रथम वर्ष में ही, ठीक है, जब जगतचंद का राज्याभिषेक होता है उसके पहले साल में ही इसने क्या किया, लोहाबगड़ और बधाणगढ़ पर क्या कर दिया भैया, चढ़ाई कर दी और बधाणगढ़ पर इन पर कब्जा कर लिया। इन दोनों गढ़ों को जीत कर जो है इसने श्रीनगर की ओर को प्रस्थान करा। तो श्रीनगर में इसका क्या होता है, गढ़ नरेश फतेह शाह के साथ भयंकर संग्राम होता है और यहाँ पर से जो फतेह शाह थे गढ़ नरेश, वो भाग करके कहाँ को चले जाता है, देहरादून की तरफ को भाग जाता है। श्रीनगर पर जगत चंद का अधिकार हो जाता है। तो ये जो घटना थी ये सत्रह सौ नौ की घटना है। ठीक है, तो श्रीनगर पर जगत चंद ने अधिकार कर लिया और श्रीनगर में अधिकार करने के बाद श्रीनगर में इसने एक अपना प्रतिनिधि रखा और वहाँ से क्या हुआ, ये वापस आ गया। फतेह शाह ने इस प्रतिनिधि को मार दिया। यहाँ पर जब ये जगत चंद वहाँ से वापस आ गया श्रीनगर से, वहाँ पर अपना प्रतिनिधि रख करके, तो फतेह शाह ने उस प्रतिनिधि को श्रीनगर में मार दिया और एक बड़ी सेना लेकर के क्या हुआ, कत्यूर घाटी पर आक्रमण कर दिया फतेह शाह ने। किसने? फतेह शाह ने।
अब इसने जो है गरुड़ बैजनाथ घाटी रौद डाली और गरसार ग्राम को इसने क्या कर दिया, बद्रीनाथ मंदिर को चढ़ा दिया। इतनी घटना होती है यहाँ तक। उसके बाद जगत चंद ने मुगल सम्राट बहादुर शाह को कई अनेक पहाड़ी चीज़ें भेंट देने का उल्लेख मिलता है। अब आपको बता दूं, जैसे कि इनके पूर्वजों ने भी मुगलों को बहुत सारी चीज़ें भेंट स्वरूप दी थी, तो उसी प्रकार से इसने भी इतनी सारी चीज़ें जो है सोने के, सोने चांदी के बर्तन वगैरह, ये सारे घोड़े, खाड़े, खुकरी, तो इस तरीके के कुछ कस्तूरी वगैरह, ठीक है, ये सभी चीज़ें जो है इसने भी भेंट स्वरूप मुगल सम्राट बहादुर शाह को दी। बहादुर शाह ने भी बदले में इसको क्या दिया, दिल्लीपति ने उसको अभयदान दिया। जगत चंद ने जुआरियों पर कर लगाया, ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, ये आता बहुत, ठीक है। तो जगत चंद ने जो है जुआरियों पर कर लगाया था, किसने लगाया था, ये आता है क्वेश्चन। अब इसकी मृत्यु के बारे में दो मान्यताएं हैं। कुछ लोग मानते हैं कि इसकी मृत्यु चेचक से हुई और कुछ लोग मानते हैं कि शीतला देवी के प्रकोप से हुई। हालांकि चेचक भी इसको हुआ होगा, तो लोगों का यही मानना था कि भाई शीतला देवी के प्रकोप से इसको चेचक हुआ और इसकी मृत्यु हुई। यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कुछ रह गए होंगे हमारे पार्ट से, उसको देख लेते हैं। दोस्तों एक क्वेश्चन आता है कि हजारों गायों को दान देने का उल्लेख किस में मिलता है, किसके कार्यकाल में, जगत चंद के कार्यकाल में। ऐसा माना जाता है कि इसने हजारों गायों का दान किया था। उसके बाद जगत चंद को एक समर्पित पुस्तक लिखी है पद्मदेव ने, जिसका नाम क्या है, जगत चंद्रिका, ठीक है। तो क्वेश्चन आएगा जगत चंद को समर्पित पुस्तक का क्या नाम है, उसका नाम है जगत चंद्रिका और उसके लेखक क्या है, पद्मदेव। उसके बाद आता है देवीचंद। दोस्तों 1720 तक जगत चंद का हमने बताया था, 1720 से लेकर 1726 तक देवीचंद का कार्यकाल माना जाता है। बरम ताम्रपत्र में इसको जो है महाराजकुमार श्री देव सिंह गुसाई करके संबोधित किया गया है और झिझाड़ ताम्रपत्र में इसको जो है महाराजकुमार श्री देव सिंह गुसाई जी करके इसका उल्लेख मिलता है, इसको संबोधित किया गया है। दोस्तों जो देवीचंद था ये हमेशा चाटुकारों से घिरा रहा, ठीक है। तो चाटुकार पंडितों की सलाह पर कुमाऊं का विक्रमादित्य बनने की तमन्ना में चाटुकार पंडितों पर इसने बहुत अधिक पैसा खर्च कर लिया। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपके आसपास रहते हैं, आपकी चाटुकारिता करते हैं, इसीलिए कहते हैं कि मुंह के सामने अगर कोई आपकी बुराई कर ले, पीठ पीछे आपकी तारीफ करता है तो वो व्यक्ति अच्छा होता है। जब कोई व्यक्ति आपकी मुंह के सामने बहुत अधिक चाटुकारिता कर रहा है, बहुत अधिक अच्छाई कर रहा है, आपकी तारीफ कर रहा है, तो इसका मतलब कुछ दाल में काला हो सकता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर भी जो है कुछ चाटुकार पंडितों ने जो है इसके पास इसकी खूब तारीफ़ की, खूब इसको अच्छे अच्छे सपने दिखाए, ये वो इस तरीके से जो है उसको काफ़ी लूट लिया। तो वो दनादन उन पर धन बरसाता रहा, धन व्यय करता रहा।
तो वो जो है विक्रमादित्य तो बन नहीं पाया, तो इसलिए वो क्या बन पाया, कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक बन गया, कंगाल हो गया। ठीक है, तो उत्तराखंड में जो है रोहिलों का आक्रमण जो होता है उसकी शुरुआत लगभग लगभग इसी के समय से हो जाती है। देवी चंद को पागल शासक कहा है एटकिंसन और रुद्रपंत ने। ठीक है, ये क्वेश्चन आता है कि देवी चंद को पागल शासक किसने कहा है, एटकिंसन और रुद्रपंत ने कहा है। कुमाऊं का रंगीला बादशाह भी किसको कहा जाता है, देवी चंद को ही कहा जाता है। दोस्तों ये भी सीधे सीधे क्वेश्चन आता है। जागेश्वर मंदिर में इसकी एक मूर्ति स्थापित की गई है। गणाई का युद्ध जो है वो देवीचंद और प्रदीप प्रदीप शाह के बीच हुआ। ठीक है, गणाई का युद्ध किस किस के बीच हुआ, ऐसे सीधे सीधे क्वेश्चन आता है। देवीचंद और प्रदीप शाह के बीच। मुस्लिम व्यक्ति दाऊद खां को इसने अपना सेनापति नियुक्त किया था और इसकी मृत्यु होती है इसी के जो है दरबारियों के द्वारा। इसमें एक माणिक गैड़ा था और पूरनमल था, इन्होंने क्या किया, देवीचंद की हत्या कर दी। तो बद्रीदत्त पांडे भी यही मानते हैं, उन्होंने कहा कि विक्रमादित्य बनने की चाह में देवीदत्त जो है तुगलक बनकर रह गया। ठीक है, ये कोटेशन है, ये आती है कई बार एग्जाम में, ये किसने कहा है, बद्रीदत्त पांडे ने ऐसा माना है। इसके बाद 1726 से 1729 तक जो है अजीत चंद का शासन होता है। ज़्यादा समय के लिए नहीं रहते हैं ये, थोड़े थोड़े समय के लिए रहते हैं, कुछ कुछ थोड़ा बहुत ही इनके समय में घटनाएं होती हैं, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट घटनाएं नहीं घटती हैं। इनके शासनकाल को गैड़ा गर्दी के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। क्यों जाना जाता है इसको हम थोड़ा आगे जाके देखेंगे। दोस्तों पीपली के राजा नरपति सिंह का पुत्र था ये। तो लखनऊ संग्रहालय में उपस्थित ताम्रपत्र के अनुसार कुमाऊं की गद्दी खाली थी, तो अनूप सिंह तड़ागी, मान सिंह गैड़ा या माणिक गैड़ा भी इसको बोलते हैं, कहीं पर आपको मिलेगा। तो ये कुछ अन्य लोगों के साथ क्या करते हैं, नरपति सिंह के पास जाते हैं, पीपली के राजा जो था उसका पुत्र मांगने के लिए। वहां पहुंचने के बाद अनूप सिंह तड़ागी ने जो है नरपति सिंह से ये कहा कि वो अपना बेटा ना भेजे यहाँ। ठीक है, बाकी जो मान सिंह गैड़ा हैं और अन्य लोग हैं, माणिक गैड़ा और अन्य लोग, वो सभी कहने लगे कि अपना बेटा भेज दें, लेकिन ये वहाँ पहुंचकर अनूप सिंह तड़ागी ने विरोध कर दिया। अब भाई मान सिंह गैड़ा और अन्य जो ग्रामवासी थे उन्होंने भेजने के लिए कहा, तो अजीत चंद जो है को गद्दी मिल गई 1726 में। अजीत चंद यानी कि उसने अपने पुत्र को भेज दिया अजीत चंद को और गद्दी में बैठा दिया 1726 में। अनूप सिंह तड़ागी जो था उसने विरोध किया था, तो वहाँ से भाग करके कुमाऊँ आया और यहाँ से उसने कुछ लोगों के साथ सलाह मशवरा करा और उसके बाद वो डोटी चला गया वहाँ से कल्याण चंद को लाने के लिए कि भाई हम क्या करेंगे, कल्याण चंद को गद्दी पर बैठाएंगे। वो डोटी चला गया। अब कल्याण चंद को जब वो वहाँ से लाया, 1729 की ये घटना है, उसने 1729 में वहाँ से कल्याण चंद को ला करके गद्दी पर बैठा दिया, यानी कि अजीत चंद को उखाड़ कर फेंक दिया। गद्दी पर बैठते ही सबसे पहले इसने क्या काम करा, जो माणिक गैड़ा था और उसका पुत्र पूरनमल था, इन दोनों को इसने मरवा दिया। ठीक है, जो अजीत चंद को लेकर आए थे उनको इसने मरवा दिया। हिम्मत सिंह भाग भागकर जो है रोहिला शासक अली मोहम्मद खां के पास शरण लेने चले गया और इसने जो है कल्याण चंद ने क्या किया, हिम्मत सिंह को भी मरवा दिया।
अब यहाँ से इसी वजह से 1743 में क्या किया, रोहेलों ने, कटेहरों ने जो है, जो है कुमाऊं पर आक्रमण कर दिया। उस समय उनका सरदार कौन था, अली मोहम्मद खां। तो इन्होंने 1743 में कुमाऊं पर आक्रमण कर दिया। भीमताल के नीचे परगना छकाता में स्थित विजयपुर में घमासान लड़ाई हुई। कल्याण चंद की सेना में भगदड़ मच गई। अब कल्याण चंद की सेना में भगदड़ मचने के कई कारण थे दोस्तों। उसमें नंबर एक था कुमाऊनी सेना में एकता की कमी होना। दूसरा कारण था सेना के साथ कुछ पंडे गए थे, जैसे कि वो विक्रमादित्य वाला और तुगलक वाला जो सीन मैंने भी बताया था। इसमें जो पंडित ज्योतिषी थे इन्होंने इतना ज़्यादा उनको डरा दिया था, इतना भय मचा दिया था, यानी कि जैसे भविष्य देखकर बताया था भाई ऐसी संकट आने वाला है, इतना बुरा तुम्हारी सेना के साथ होने वाला है, इस तरीके से हाहाकार मचा दिया सेना के बीच। सेना बहुत ज़्यादा भयभीत कर दी इन्होंने। तो इसका क्या परिणाम होता है, रोहेले जो थे इनका समस्त क्षेत्रों पर अधिकार हो जाता है। तो समस्त क्षेत्र को ये पूरे उस क्षेत्र को रौंदते हुए अल्मोड़ा पहुंचे। अल्मोड़ा पर इन्होंने अधिकार कर लिया। अल्मोड़ा की जो कचहरी है और वहाँ के अनेक मंदिर हैं, इनको इन्होंने क्या कर दिया, रोहिलों ने या कटेहरों ने तोड़ दिए। अब कल्याण चंद्र यहाँ से भाग कर क्या हुआ, गढ़वाल नरेश प्रदीप शाह के पास चला गया, क्योंकि इस तरीके की रोहिलों ने वहाँ पर आतंक मचा दिया था, इस तरीके से रौंद दिया था, वो अपनी जान बचाकर कहाँ भाग गया, नरेश, गढ़वाल नरेश प्रदीप शाह के पास चला गया। भारी मात्रा में रोहिलों ने दोस्तों यहाँ पहुंच करके नर नारियों को दास बनाकर मैदानी क्षेत्रों में बेचने के लिए भेज दिया। डर के मारे लोग क्या हुए, मुसलमान बन गए। और आज भी अल्मोड़ा में ऐसा माना जाता है कि बहुत सारे ऐसे हिंदू लोग हैं जो उस समय मुसलमान बन गए थे, लेकिन मुसलमान बनने के बाद आज भी इनके नामों के पीछे जो जाति है वो हिंदू जाति के इनके उपनाम है, ठीक है, नाम आम वगैरह, तो ये देखने को मिलते हैं। उसके बाद दूनागिरी का युद्ध जो होता है, दूनागिरी का युद्ध जो गढ़वाली और कुमाऊनी सेना यहाँ पर जो है पहली बार रोहिलों के खिलाफ लड़ी थी एक साथ एकजुट होकर के, इसमें भी रोहिलों की जीत हो गई थी। कल्याण चंद जो है 3 लाख रुपए रोहिलों को इसने देना स्वीकार यहाँ पर किया था दूनागिरी के युद्ध से। दोस्तों उसके बाद 1745 में रोहिलों और कल्याण चंद के बीच फिर से युद्ध होता है, ठीक है। तो इस युद्ध में और कल्याण चंद का सेनापति था जिसका नाम है शिवदत्त जोशी। तो शिवदत्त जोशी ने कुशल नेतृत्व किया। उनके कुशल नेतृत्व के परिणाम स्वरूप क्या होता है, रोहिले इसमें हार जाते हैं और कल्याण चंद की जीत हो जाती है। तो यहाँ पर 1745 में फिर से कल्याण चंद जीत जाता है और 1747 में गढ़वाल शासक प्रदीप शाह ने अपने दो वकीलों श्री बंधु मित्र और श्री लक्ष्मीधर ओझा, ये दो वकीलों को कल्याण चंद के दरबार में भेजा था। ये घटना जो है क्वेश्चन आता है ये सीधे सीधे। कल्याण चंद का एक दरबारी कवि था शिव, जिनका नाम था शिव। तो शिव ने कल्याण चंद्रोयम की रचना की और कल्याण चंद के मान कल्याण चंद ने जो है मान सिंह गैड़ा और उसके पुत्र पूरनमल को मार करके अल्मोड़ा में एक चौमहला महल बनवाया। जैसे कि मैंने पहले ही कहा था, इसने गद्दी पर बैठती सबसे पहले माणिक गैड़ा और उसके पुत्र पूरनमल को मरवाया था। जब इसने मरवाया तो उसके बाद इसने अल्मोड़ा में एक चौमहला महल बनवाया था। ताम्रपत्र जो लखनऊ में है, एक ताम्रपत्र नंबर ई सेवेंटी थ्री में राजधानी को इसने राजबुंगा कहा है, ऐसा उल्लेख उसमें किया गया है। और कल्याण चंद ने अपना पुत्र शिवदत्त जोशी को सौंप दिया था और उसे भी राजा बना दिया था। तो शिवदत्त जोशी को जब इसने अपना पुत्र सौंप दिया तो शिवदत्त जोशी ने दीपचंद को सत्रह सौ सैंतालीस से लेकर सत्रह सौ सतहत्तर तक जो है इसका शासन आता है, तो दीपचंद को इसने सत्ता सौंप दी। अब दीपचंद का कार्यकाल शुरू होता है सत्रह सौ सैंतालीस से, तो इसको शिवदत्त जोशी के अधिकार में ही ये इसकी सत्ता रहती है लगभग। तो षड्यंत्रकारी जो भी थे और जो विद्रोही थे इन पर अंकुश लगाने का कार्य जो है किसने किया था, शिवदत्त जोशी ने ही किया था। हालांकि गद्दी पर दीपचंद जोशी था, तो शिवदत्त जोशी के ही को ही इसने अपना पुत्र सौंपा था, तो उसी के देख रेख में उसके संरक्षण में ये जो है इसका पूरा राज्यकाल चल रहा था। दोस्तों पानीपत की जो तीसरी लड़ाई हुई थी सत्रह सौ इकसठ में, ठीक है, इसकी डेट चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ की को जो है पानीपत की जो तीसरी लड़ाई हुई तो वो दीपचंद के समय में ही, शासनकाल में ही ये लड़ाई हुई थी। इसमें जो है कुमाऊनी सेना ने जो है भाग लिया था पानीपत की तीसरी लड़ाई में। इन्होंने साथ दिया था अफगान सेना का, ठीक है। इसमें इसके सेनापति हरिराम और उप सेनापति बीरबल नेगी थे। पानीपत की तीसरी लड़ाई अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुई थी, जिसमें मराठे क्या हो गए थे, पराजय पराजित हो गए थे। ये भी ध्यान होना चाहिए। क्वेश्चन आता है पानीपत की तीसरी लड़ाई किसके समय में हुई, दीपचंद के समय में, ठीक है, सीधे सीधे ध्यान रखना आपने। शिवदत्त जोशी की बाद में जो है मृत्यु हो जाती है काशीपुर में, और शिवदत्त जोशी को एक उपनाम से जाना जाता है, जैसे इसको कुमाऊं का बैरम खान, जैसे ठीक है बैरम खान इसको कहा जाता है। जिस तरीके से बैरम खान ने संरक्षण प्रदान किया था वहाँ पर अकबर अकबर को, उसी तरीके से जो है शिवदत्त जोशी को ने भी दीपचंद को संरक्षण दिया था। उसकी मतलब आपने जो है देख रेख एक हिसाब से कह सकते हैं आप राज्यकाल में की थी। तो रुद्रपंथ इसको बैरम खां मानते हैं। उसके बाद प्लासी का युद्ध जो हुआ था बीस जून सत्रह सौ सत्तावन को, तो ये भी जो है किसके समय हुआ था, दीपचंद के समय ही हुआ था। प्लासी का युद्ध ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था, जिसमें सिराजुद्दौला की क्या हुई थी, जो है पराजय हो गई थी। अब दोस्तों यहाँ पर जो है दीपचंद के बाद एंट्री होती है मोहन सिंह की। मोहन सिंह की एंट्री होती है। मोहन सिंह ने बड़ी चालाकी से हर्षदेव जोशी के भाई जयकृष्ण जोशी को मरवा दिया और हर्षदेव जोशी को इसने कैद कर लिया। राजा दीपचंद को भी इसने कैद कर लिया।
अब 1777 के अंत में दीपचंद और उसके दोनों पुत्रों को इसने सिराकोट के किले में मार दिया और दीपचंद की मौत शाहजहां की तरह कैद में तड़प तड़प कर हुई थी। अब जैसे कि हमने अभी भी कहा, इसने क्या किया था, इनको कैद कर लिया था, राजा दीपचंद को कैद कर लिया इसने, ठीक है, और हर्षदेव जोशी को भी कैद कर लिया। जब सिराकोट किले में जब इसको कैद करा तो कई समय जिस तरीके से शाहजहां को कई समय कैद में रहना पड़ा और उसके बाद उसकी मृत्यु हुई तड़प तड़प कर, उसी तरीके से दीपचंद की भी मृत्यु हुई थी कुमाऊं के इतिहास में अगर देखा जाए तो। फ्रांसिस हैमिल्टन ने दीपचंद्र को गूंगा कहा है, ठीक है, तो ये भी एक सीधे सीधे क्वेश्चन आता है। अब यहाँ से मोहनचंद, जब दीपचंद मर जाता है तो मोहनचंद की भाई एंट्री हो जाती है। मोहनचंद ने हालांकि एक क्वेश्चन बनता है सीधे सीधे कि कौन सा वो ऐसा राजा था जिसने एक राजा के होते हुए स्वयं को राजा घोषित कर दिया था, वो मोहनचंद ही था, ठीक है। मोहनचंद ने दीपचंद के जीवित रहते ही खुद को राजा घोषित कर दिया था। परमार शासक ललित शाह हर्षदेव जोशी की सहायता से चंद राज्य पर इन्होंने आक्रमण किया। ललित शाह ने, देखिए हर्षदेव जोशी है, इसको कुमाऊं का चाणक्य कहा जाता है, ये आपको पता ही होगा। जब इसने जो है चंद राज्य पर आक्रमण किया तो यहाँ पर विजय इनकी हुई। प्रद्युमन शाह को इन्होंने प्रद्युमन चंद के नाम से कुमाऊं की गद्दी पर बैठा दिया। अब यहाँ से जब प्रद्युमन चंद नाम से जो है प्रद्युमन शाह गद्दी पर बैठते हैं 1779 में, तो लगभग 1786 तक इसका कार्यकाल यहाँ पर शासन रहता है। दीपचंद का धर्मपुत्र बन करके एक कुमाऊं की गद्दी पर बैठाया गया इसको प्रद्युमन शाह को, ठीक है, प्रद्युमन चंद के नाम से। जयकृत शाह की मृत्यु के बाद प्रद्युमन शाह को हर्षदेव जोशी ने गढ़वाल और कुमाऊं दोनों का नरेश घोषित कर दिया। मोहनचंद ने इसका विरोध किया था और अपने भाई लाल सिंह की मदद से इसने आक्रमण कर दिया। 1786 में पालीगांव का युद्ध हुआ इस आक्रमण के फलस्वरूप, जिसमें क्या होता है, मोहन सिंह विजयी हो जाता है। अब देखिए जब मोहन सिंह विजयी हो जाता है पालीगांव के युद्ध में जो 1786 में हुआ, तो यहाँ से मोहन चंद का कार्यकाल एक बार फिर से शुरू होगा। जब भाई जब जिस युद्ध में कोई विजय हो जाएगा तो वहां से खुद तो राजा बनेगा, तो मोहन चंद वापस से जो है दूसरी बार 1786 में राजा बन जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आता है कि दूसरी बार राजा बनने वाला एकमात्र चंद शासक कौन था, तो वो मोहन चंद ही था। इसने भी छियासी से लेकर के अट्ठासी तक लगभग कार्यकाल अपना मतलब शासन यहाँ पर किया। यहाँ अगर मोहन सिंह ने हर्षदेव जोशी को पराजित किया था, हर्षदेव जोशी जान बचा करके जो है पालीगांव की युद्ध से भाग करके श्रीनगर की ओर भाग गया था। उसके बाद उसके मन में कहीं ना कहीं तो ये होगा कि भाई मुझे बदला लेना है, उस चीज़ की खुरनस मुझे निकालनी है, तो वो वापस आता है दो वर्ष के बाद अपनी एक पुनर् सेना का पुनर्गठन करके एक बहुत बड़ी सेना के साथ उसने क्या कर दिया, कुमाऊं पर आक्रमण कर दिया। कुमाऊं पर आक्रमण कर दिया तो इसमें जो है मोहन सिंह की हार हो जाती है, मोहन चंद की। हर्षदेव जोशी यहाँ से जीत जाता है। किस तरीके से उसने पूरी रणनीति बनाई, किस तरीके से चाणक्य की तरह उसने अपना जो है दिमाग लगाया, तो इसीलिए इसको कुमाऊं का चाणक्य भी कहा जाता है। तो इसने क्या किया भाई, हर्षदेव जोशी की जीत होगी, यहाँ से उसने मोहन सिंह की हत्या कर दी और लाल सिंह को जेल भेज दिया, जो उसका भाई था मोहन सिंह का। लाल सिंह को जेल भेज दिया। हर्षदेव हर्षदेव ने शिवचंद को गद्दी पर बैठा दिया, वो खुद गद्दी पर नहीं बैठा, ठीक है। और इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि जो शिवचंद था वो कठपुतली राजा था, ठीक है। तो कठपुतली राजा किसका था? हर्षदेव जोशी का। भाई जाहिर सी बात है, हर्षदेव जोशी ने इतना कुछ किया और कार्यकाल का पूरा जिम्मा पूरा सब कुछ वो देखता था, लेकिन खाली एक गोबर गणेश बना करके किसको बैठा दिया उसने? शिवचंद को बैठा दिया। अब उसके बाद कुछ नई नई कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ से शुरू होती हैं, जैसे और नागा बाबाओं की सेना तैयार करने वाला चंद शासक कौन था, क्योंकि ये कुछ फैक्ट हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, सीधे क्वेश्चन आते हैं। तो ये मोहन चंद ही था भाई, इसने नागा बाबाओं की सेना तैयार की थी। बगवाली पोखर का युद्ध जो हुआ था दोस्तों, वो किसके बीच हुआ था? मोहन चंद और ललित शाह के बीच हुआ था, जिसमें ललित शाह विजयी होते हैं और पुत्र प्रद्युमन शाह को गद्दी मिल जाती है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद शिवचंद आता है। शिवचंद 1788 से लेकर के हर्षदेव जोशी ने मोहनचंद्र और उसके पुत्र बिशन सिंह की हत्या कर दी और उसके बाद शिव सिंह को इसने गद्दी पर बैठा दिया। शिव सिंह जो है कठपुतली राजा या मिट्टी का महादेव की संज्ञा इसको दी जाती है, ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। मिट्टी का महादेव या कठपुतली राजा किसे कहा जाता है? ये शिवचंद को कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि उद्योत चंद का ये रिश्तेदार था, ऐसी मान्यता भी है। उसके बाद आती है महेंद्र चंद पे, तो चंद वंश का अंतिम शासक जो है महेंद्र चंद है दोस्तों। तो 1788 से लेकर के 1790 तक का इसका कार्यकाल माना जाता है। चंद वंश का अंतिम शासक था ये। हवालबाग का युद्ध होता है दोस्तों 1790 में, जो गोरखे और महेंद्र चंद के बीच होता है। इसमें क्या होता है, गोरखे विजयी हो जाते हैं हवालबाग के युद्ध में, और यहाँ पर से कुमाऊं पर किसका अधिकार हो जाता है? 1790 में गोरखों का अधिकार हो जाता है और चंद वंश का अंत यहाँ पर हो जाता है। तो इस प्रकार से पूरे चंद वंश की एक कहानी रही, कैसे उतार चढ़ाव आए और लास्ट में जो है कैसे यहाँ पर विजयी हो जाते हैं गोरखे और 1790 में कुमाऊं पर अधिकार हो जाता है। गढ़वाल के इतिहास को पढ़ेंगे, गढ़वाल में भी किस तरीके से जो है पूरे इतिहास रहा गढ़वाल का, और फिर वहाँ भी जो है गोरखों का अधिकार हो जाता है, वो सारी चीज़ें भी हम आगे लेकर चलेंगे। इसका एक लास्ट भाग हम लेकर आएंगे जिसमें टैक्स को डिस्कस करेंगे और कुछ एक आध चीज़ चंदों के। अब उम्मीद करूंगा लगातार जो है आप लोगों के लिए क्लास लेकर आऊँ, स्वास्थ्य अगर अच्छा रहता है। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। कुछ आज की क्लास में कुछ अगर आपको कुछ कंप्रोमाइज़ करने पड़ेंगे, तो स्वास्थ्य को देखते हुए ज़्यादा एफर्ट नहीं कर पाया, माफ़ी चाहते हैं। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद, जय हिंद।